नमस्कार दोस्तों, डियर Mathematician आपका स्वागत है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्लास के मैथ से है और ये क्वेश्चन जो है Bihar board द्वारा जारी किए गए दो हज़ार तेईस से है और इस क्वेश्चन जो टाइप है वो ऑब्जेक्टिव है। तो यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर तिरसठ में दिया गया है कि यदि बिंदु ए सिक्स कॉमा फाइव और B4,y को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु एक्स कॉमा सिक्स हो तो वाई का मान है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन बोला गया है कि ये जो है दो बिंदु है, यहाँ देखिए ए और बी, ए जो है क्या है तो सिक्स कॉमा फाइव है और बी जो है वो जो है 4,y है। अब देखिए इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड का जो मध्य बिंदु है वो क्या है तो एक्स कॉमा सिक्स है। तो यहाँ देखिए कितना है तो एक्स कॉमा सिक्स, ये एक्स कॉमा सिक्स जो है इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु है। अब देखिए जैसे कि हम लोग मध्य बिंदु के फॉर्मूला से जानते हैं कि x बराबर होगा, यहाँ देखिए six plus four by two, six plus four by two और सिक्स बराबर होगा, यहाँ देखिए five plus y by two. अब देखिए x बराबर आएगा छः चार दस बटा दो मतलब पाँच, और यहाँ पर जो है अगर इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो बारह बराबर आएगा पाँच प्लस वाई, और यहाँ पर जो है y का मान आएगा बारह माइनस पाँच, बारह माइनस पाँच मतलब सात। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा तो ये ऑप्शन डी जो है सही होगा। और यहाँ पर जो हम फार्मूला लगाए हैं वो है, यहाँ देखिए अगर हम ये दो बिंदु लेते हैं, पहला A x one comma y one और दूसरा बिंदु B x two comma y two, और अगर इस दोनों बिंदुओं के जो मिलान वाले रेखाखंड है उसका मध्य बिंदु अगर एक्स कॉमा वाई है तो एक्स बराबर होगा, यहाँ देखिए x one plus x two by two और वाई बराबर होगा y one plus y two बटा टू। तो इसमें जो है हम यही फॉर्मूला लगाए हैं, तो इसको जो है मिटा लेते हैं। अब इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर चौंसठ में देखिए कि किसी त्रिभुज के शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक four comma six, zero comma four और फाइव कॉमा फाइव है, इसके केंद्रक के निर्देशांक होंगे। तो यहाँ पर जो है हमें एक त्रिभुज के तीनों शीर्ष का जो है निर्देशांक दिया गया है, क्या क्या, तो फोर कॉमा सिक्स, दूसरा जीरो कॉमा फोर और तीसरा जो है फाइव कॉमा फाइव। अब देखिए यहाँ पर जो है मान लेते हैं कि केंद्रक इसका एक्स कॉमा वाई है, केंद्र का निर्देशांक क्या है तो एक्स कॉमा वाई है। इस त्रिभुज के केंद्र का निर्देशांक कितना है तो एक्स कॉमा वाई है। तो एक्स बराबर होगा, यहाँ देखिए four plus zero, four plus zero plus five by three, तो यहाँ पर जो इसको लिख सकते हैं फोर प्लस फाइव कितना होगा, तो nine by three, three three जा नाइन, तो यहाँ पर जो है एक्स का मान जो है थ्री आएगा। इसी तरह से जब y का मान निकालेंगे तो आएगा, यहाँ देखिए six plus four plus five, six plus four plus five by three, तो सिक्स प्लस फोर कितना होता है तो टेन, और टेन प्लस फाइव कितना होगा तो फिफ्टीन, तो फिफ्टीन बटा थ्री होगा तीन पच्चीस पंद्रह, मतलब फाइव। तो एक्स कॉमा वाई का आ गया तो three comma five, three comma five, three comma five. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ये ऑप्शन बी जो है सही होगा। अब देखिए यहाँ पर जो हम फॉर्मूला यूज किए हैं वो है, यहाँ देखिए ये मान लेते हैं कि त्रिभुज है जिसका निर्देशांक जो है तीनों निर्देशांक ये ए बी सी ये जो है तीन बिंदुएँ हैं और इसका निर्देशांक है x one comma y one, इसका है x two comma y two और इसका है x three comma y three. अब देखिए मान लेते हैं कि यहाँ पर जो है केंद्रक जी है, केंद्रक को जो है त्रिभुज के केंद्रक को जो है जी से डिनोट करते हैं या सूचित करते हैं, तो जी को हम जो है एक्स कॉमा वाई लेते हैं, तो जी एक्स कॉमा वाई होगा। यहाँ देखिए अगर एक्स का मान निकाले केंद्रक के एक्स निर्देशांक का अगर हम फॉर्मूला निकाले तो वो होगा x one plus x two plus x three बट्टा थ्री, और वाई निर्देशांक होगा यहाँ देखिए y one plus y two plus y three बट्टा थ्री। अब इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर पैंसठ में देखिए कि किसी घन का किनारा दुगुना हो जाने पर नए घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल तथा पहले वाले घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात होगा। यहाँ देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन के अनुसार जो है यहाँ पर हम मान लेते हैं कि घन का किनारा जो है क्या है, तो ए है, घन का किनारा कितना है तो ए है। तो घन का जो है यहाँ देखिए तो घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल तो वो होगा सिक्स ए स्क्वायर। अब देखिए प्रश्नानुसार जो है जब घन का किनारा प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार जब घन का किनारा दुगना किया गया, मतलब अगर घन का किनारा जो दुगना किया गया है इसको अगर हम ए डैश लेते हैं तो ए डैश बराबर क्या होगा, तो टू ए होगा। अब देखिए अगर ए डैश टू ए है तो नए घन का, नए घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, तो वो होगा यहाँ देखिए सिक्स ए डैश का स्क्वायर। यहाँ देखिए ए डैश कितना है तो टू ए, तो सिक्स गुने टू ए का होल स्क्वायर होगा, और यहाँ पे लिखेंगे सिक्स गुने टू टू जा फोर ए स्क्वायर, दो दूना चार ए स्क्वायर। तो यहाँ पर जो लिख सकते हैं छः चौका चौबीस ए स्क्वायर।
अब देखिए प्रश्न अनुसार जो है पढ़ते हैं कि किसी घन का किनारा दुगना हो जाने पर नए घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, नए घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना है, तो चौबीस ए स्क्वायर है तथा पहले वाले घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात, पहले वाला घ-, पहले वाले घन का जो है कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, तो सिक्स ए स्क्वायर और इसका अनुपात आएगा, यहाँ देखिए ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया और छः चौका चौबीस, तो आएगा फोर अनुपात वन, फोर अनुपात वन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ये ऑप्शन बी जो है सही होगा। यहाँ देखिए इसको जो एक बार फिर से समझ लीजिए, यहाँ पर जो है घन का किनारा हम ए माने हैं तो घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, तो सिक्स ए स्क्वायर फार्मूला से प्रश्नानुसार जो है घन के किनारे को जो है दुगना किया गया है,
तो घन के किनारे को जो है दुगना किया गया है, इसीलिए नए घन के किनारे को जो है हम ए डैश माने हैं।
तो ए डैश बराबर क्या होगा, तो टू ए होगा। तो तब जो है नया घन बनेगा, तो नए घन का कुल क्षेत्रफल क्या होगा, तो सिक्स ए डैश का स्क्वायर और ए डैश बराबर जो है कितना है, तो टू ए, तो टू ए का स्क्वायर सिक्स गुने फोर ए स्क्वायर तो होगा छः चौका चौबीस ए स्क्वायर। अब देखिए प्रश्नानुसार जो है किसी घन का किनारा दुगुना हो जाने पर नए घन का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो चौबीस ए स्क्वायर ऊपर में दिए हैं तथा पहले वाले घन के कुल क्षेत्रफल उसको जो है नीचा में लिए हैं और ए स्क्वायर से स्क्वायर कट गया छः चौका चौबीस, तो चार अनुपात वन जो है क्या आएगा, तो नए घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल तथा पहले वाले घन के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बहुत ही अच्छा समझ आया होगा। तो अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को जैसे शेयर कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।